बीए, बीकॉम, बीएस्सी, एमे, एमकॉम करें विश्व की सबसे बड़ी युनिवर्सिटी एकनो से, सॉल्ट असाइन्मेंट्स और गाइडबुक्स प्राप्त करें, संबर करें महाकाल कंप्यूटर्स, डीए वी पीजी कॉलेज के पास पंच मदीरा मोर से दाहिने, सिवा सिवान के साइन्स अकैडमी के छात्र असरार हुसैन ने नीट में 675 अंक लाकर बढ़ाय अमान, गुपाल गंश की रहने वाले असरार हुसैन ने अपना ट्वल्थ का पढ़ाई साइन्स अकैडमी से पूरा करने के बाद कड़ी महिनत के साथ नीट की तियारी में चुटे थे और इनका महिनत भी रंग लाया, अब असरार हुसैन आगे मेडिकल की पढ़ाई कर बिहार में अपनी सेवा देना चाहते हैं, आज असरार हुसैन को साइन्स अकैडमी के डारेक्टर आफ्ताब आलम सहित तमाम शिक्ष असरार हुसैन है, मैं बिलोंग करता हूँ, गुपाल का जिला के भोरे प्रक्षंट से, और मैंने इस बार नीट में सिक्स सेवंटी फाइफ मार्क्स आप्टेंड की ए, एगारा सुबासट है, और कैड़गरी वाइस रेंग को भी सरेंग 300 है, कैसे त्यारी किये थे और हमारे यहां गुपाल के सिवान में अच्छे नियूरो सर्जन की बहुत जादा कमी पाई जाती है, नीट की तैयारी करने में काफी मुशकत का सामना लोग करना पड़ता है, जो भी हुआ है, उनकी वाव को क्या कुछ आप संद्रेज देना चाहेंगे? देगे, जहां तक अपने हम को पाने का जुनून अपने अंदर सवार कर ले, तो फिर कोई भी लक्ष भारी नहीं लगता, और जितना हम दूसरों से कट के रहें, दुनिया है, जितना कट के रहें, उतना ज्यादा मतलब परसेंटेज बढ़ जाता है अपने कामियाबी का, तो आप फैमिली व हो, तो साइन्स एकडमी नहीं मेरे निव रखे थी, वरन्हें इस से पहले शायद मुझे नहीं आता था कुछ, यहां मैं आया, मैंने टुवल्द के पढ़ाई यहां से करी और काफी सपोर्टी वरा मेरे लिए, नीट के तैयारी के लिए आगे जाकर के, क्योंकि कोड़ा य हाईले कॉलिफाइड होते हैं, और वो बैसिक नहीं बताते हैं, और वो बैसिक हमें यहां सीवान में बताया गया था, साइन्स एक निकल कर किसी बच्चे का पूरे औल ओवर इंडिया में OVC के टेगरी में 300 रेंक लाना, आपने आप में बहुत बड़ी पलब्धी मानी ज माइली स्टोर्न एक आदर्स है, और हम लोगों के लिए गौरवान-विच्छन है, क्योंकि इस सही माएने में हम लोगों को लगता है, कि हम लोगों ने जो मेहनत ही है, ऐसका एक अच्छा रिज़ल्ट सामने नजर आ रहा है, क्योंकि जो प्हों होता है, साइन्स एकडमी क होना उन बच्चों के लिए होता है जिनका टागेट पहले से फाइनल ना हो बस वो यह भीड़ का हिस्सा होते हैं जो सही माइने में कैरियर औरियेंटेड है अठारा लाग से ज़्यादा लड़कों ने भारा था और रिजल्ट देखे तो सिफ 93 लोग ही MBBS के लिए सेलेक्ट होते हैं कट अफ बहुत हाई है लेकिन जो मिलिटोरियस होते हैं जिनका लक्षे एक ही होता है वही तैयारी करते हैं तो सुरू से अगर तैयारी की जाए बेस ही दिशा में सही तरीके से तैयारी होना चाहिए और आज के लिए एक महत्मुन बात जो इसने भी कही है भटकाओ सबसे बड़ी समस्य है जो चात्र इस दौरान इस उमर में भटक गया वह कभी अपने लक्ष को नहीं पा सकता है तो एक लक्ष बनाईए ध्यान से पढ़िय जाती है सफलता के लिए नीव सबसें पॉर्टेट है घर बना रहें नीव मजबूत होनी चाहिए नीव बेसिक कंसेप्ट यानी नीव हो गई नीव का मतलब हो गया कि आपको NCRT की एक एक बात समझ में आनी चाहिए और उसकी सुरुआत सही माइने में क्लास 9 से ही हो जाती है कि सही तरीके से सही दीशा में मेहनत हो एक लक्षी रहे तो बहतर है मासी का निमिताएं बच्चेदानी निगाठ बच्चेदानी बाहर निकालना और डिलीवरी से जुड़ी हर समस्याओं के लिए आज याएं डॉक्टर वंदना कुमारी के पास पता है डॉक्टर रामा